मैं doctor Karamveer singh, associate professor political science, BSR government arts college Alwar. प्यारे बच्चों, आज जो मैं आपकी ऑनलाइन कक्षा लूँगा उसमें B.A.PART 2ND का जो पेपर सेकंड है, इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था, इसमें जो टॉपिक आपका चल रहा है तिहत्तरवां संविधान संशोधन, उसमें जो आज चर्चा आपसे करेंगे वो है सेवेंटी थर्ड यानी कि तिहत्तरवां संशोधन के जो मुख्य प्रावधान है, main provisions seventy third amendment, इस विषय पर आपसे चर्चा करेंगे। तो प्यारे बच्चों, ये जो अधिनियम है सेवेंटी थर्ड, इस अधिनियम के प्रावधानों को दो भागों में बांटा गया है या आप इसको दो भागों में बांट सकते हैं। एक जो है वो अनिवार्य प्रावधान और दूसरा ऐच्छिक प्रावधान। अनिवार्य प्रावधानों में निम्न व्यवस्थाएँ शामिल हैं, जैसे उदाहरण के रूप में आपसे चर्चा मैं करूँ, जैसे एक ग्राम, खंड व जिला स्तर पर त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थाओं का गठन, दूसरा ग्राम सभाओं का संगठन, तीसरा कुछ अपवादों को छोड़कर सभी स्थान चुनाव से भरे जावें। नेक्स्ट, पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव में चुने जाने या सदस्य बनने के लिए उम्मीदवार की जो आयु सीमा होनी चाहिए वो 21 वर्ष की होनी चाहिए। ग्राम पंचायत में प्रधान व सदस्यों का चुनाव सीधे जनता द्वारा हो।
मध्यवर्ती स्तर पर प्रमुख या उप उप प्रमुख तथा जिला स्तर पर अध्यक्ष, उपाध्यक्ष का चुनाव पंचायत के निर्वाचित सदस्यों द्वारा हो। जनसंख्या के अनुपात में अनुसूचित जाति व जनजाति के लोगों का इस संस्थाओं में आरक्षण हो। एक तिहाई स्थान महिलाओं के लिए आरक्षित हों। पंचायती राज चुनाव के लिए राज्य चुनाव आयोग का गठन किया जाए। पंचायती राज संस्थाओं की अवधि पाँच वर्ष की हो और यदि बीच में संस्था भंग होती है तो छह महीने के भीतर दोबारा चुनाव कराए जावें। पंचायती राज संस्थाओं की वित्तीय समीक्षा के लिए प्रत्येक राज्य प्रति पाँच वर्षों में एक वित्त आयोग की स्थापना करे। ये कुछ मेन Provisions इसमें बताए गए हैं। जहाँ तक ऐच्छिक प्रावधान का सवाल है, कुछ व्यवस्थाएँ अधिनियम द्वारा इस प्रकार सुझाई गई हैं कि जिन्हें लागू करना राज्य की इच्छा पर छोड़ दिया गया। वो प्रावधान क्या है? जैसे सांसदों व विधायकों में, विधायकों को इन संस्थाओं में मत देने का अधिकार, पिछड़े वर्ग के लिए इन संस्थाओं में स्थानों का आरक्षण, कर इत्यादि के लिए वित्तीय अधिकार, पंचायती राज संस्थाओं को स्वायत्त संस्थाएँ बनाना, इन संस्थाओं को कार्य के क्रियान्वयन के लिए अधिक अधिकार देना। तिहत्तरवें संशोधन, संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पूरे देश में पंचायती राज संस्थाओं में एक रूपता लाने का प्रयास किया गया है। आप सभी को ये मालूम होना चाहिए। जहाँ तक सब्जेक्ट्स का सवाल है, विषय का सवाल है, आपको मालूम होगा कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में अनुच्छेद 243 जी के द्वारा ग्यारहवीं अनुसूचित अनुसूची जोड़ी गई, जिसमें 29 विषय शामिल हैं। वो कौन-कौन से विषय हैं? जैसे मैं आपको बताऊँ, नंबर वन कृषि, भू सुधार तथा मृदा संरक्षण, लघु सिंचाई, जल प्रबंधन एवं विभाजन क्षेत्र का विकास, पशुपालन, दुग्धशाला एवं मुर्गी पालन, मत्स्य पालन, सामाजिक वानिकी एक फार्म वानिकी, लघु वन उत्पाद, खाद्य संसाधन उपयोग सहित लघु उद्योग, खादी ग्राम व कुटीर उद्योग, ग्रामीण विकास, पेयजल, ईंधन, सड़कें, पुलिया, सेतु, घाट, जलमार्ग, संचार के अन्य साधन, ग्रामीण विद्युतीकरण व वितरण, ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत, गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम, प्राथमिक माध्यमिक स्कूलों सहित शिक्षा, तकनीकी प्रशिक्षण व्यावसायिक शिक्षा, प्रौढ़ एवं अनौपचारिक शिक्षा, पुस्तकालय, बाजार एवं मेले, सांस्कृतिक क्रियाकलाप, प्राथमिक चिकित्सा केंद्र एवं उपचार केंद्रों सहित स्वास्थ्य एवं स्वच्छता, परिवार कल्याण, महिला एवं बाल विकास, सामाजिक कल्याण, कमजोर वर्गों का कल्याण, विशेषकर अनुसूचित जाति कल्याण, जल वितरण व्यवस्था और सामुदायिक संपत्ति का अनुरक्षण। तो ये जो उत्तरदायित्व का निर्वहन है, ये पंचायती राज व्यवस्था द्वारा किया जाता है। ये इनके सब्जेक्ट रखे गए हैं। जहाँ तक ऑर्गेनाइजेशन का सवाल है, संगठन का सवाल है, इसमें जो मैंने बताया कि तेहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत प्रत्येक राज्य के लिए त्रिस्तरीय पंचायत राज की स्थापना आवश्यक की गई है। और ये जो तीन स्तर हैं, ये कौन-कौन से हैं? जैसे एक ग्राम स्तर पर पंचायत राज है, खंड स्तर पर पंचायत समिति है और जिला स्तर पर क्या है? जिला परिषद। ठीक है, तो 20 लाख से कम जनसंख्या वाले राज्यों में मध्य स्तर की व्यवस्था आवश्यक नहीं है। पंचायतों में निर्वाचित तथा पदेन सदस्य होंगे, ये भी बताया गया है। देश के भिन्न-भिन्न राज्यों ने पंचायती राज को अपने-अपने नाम दिए हैं। जो मध्य स्तर की पंचायत समिति को आंध्र प्रदेश में मंडल परिषद कहा गया है। राजस्थान में क्या है कि ग्राम पंचायत, पंचायत समिति तथा जिला परिषद के नाम से विभाजित किया गया, आपको पता होगा। और इन संस्थाओं का जो विवेचन है वो क्या है, जैसे मैं आपको बताऊँ कि ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत के अंतर्गत तीन संस्थाएँ हैं। क्या-क्या हैं? एक ग्राम सभा है, एक ग्राम पंचायत है और एक न्याय पंचायत है। जहाँ तक ग्राम सभा में क्या है कि गाँव का प्रत्येक नागरिक जिसकी आयु 18 वर्ष होती है वो शामिल किए गए हैं। और ये एक आम सभा जो एक सरपंच प्रधान का चुनाव करती है। उप सरपंच का चुनाव ग्राम पंचायत द्वारा होता है और ग्राम सभा की बैठकें साल में दो बार होनी चाहिए, आपको पता होगा, या दो बार होती हैं। गर्मी में पहली बैठक, जिसमें बजट पारित होता है, और सर्दी में दूसरी बैठक जिसमें आय व्यय व किए गए कार्यों का लेखा जोखा होता है। तो ये ग्राम सभा का कार्य हुआ। जहाँ तक दूसरा न्याय पंचायत है, इसमें आप कह सकते हैं कि कई ग्राम पंचायतों द्वारा मिलकर एक न्याय पंचायत का गठन किया जाता है। कुछ राज्यों में यह व्यवस्था नहीं है, जैसे हमारा राजस्थान का आप उदाहरण दे सकते हैं कि राजस्थान में न्याय व्यवस्था नहीं है। तीसरा ग्राम पंचायत, ग्राम सभा की कार्यकारिणी है जिसमें सरपंच तथा अन्य पंच होते हैं और सदस्य संख्या में भिन्नता हो सकती है। महिलाओं के लिए एक तिहाई स्थान यहाँ आरक्षित होते हैं। जहाँ तक पंचायत समिति है, पंचायत समिति की संरचना किस प्रकार से गई की गई है, आपको पता होगा कि ग्राम पंचायतों के सरपंच, पंचायत समिति क्षेत्र में निर्वाचित संसद व विधानसभा सदस्य और पंचायत समिति पंचायत समिति क्षेत्र से निर्वाचित जिला परिषद के सदस्य, पंचायत समिति क्षेत्र सीमा में टाउन एरिया समितियों का अनुसूचित क्षेत्र समितियों के अध्यक्ष, महिलाओं के लिए एक एक तिहाई आरक्षण स्थान आरक्षित है। अनुसूचित जाति व जनजाति के लिए उनकी जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण है। पंचायत समिति द्वारा अपना अध्यक्ष, प्रधान तथा उपाध्यक्ष, उप प्रधान चुना जाता है। सरकारी सेवा से प्रशासनिक अधिकारी यानी कि जो खंड विकास अधिकारी, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर जो होता है वो कहलाता है, जिसकी सहायता के लिए प्रसार अधिकारी यानी कि पंचायत प्रगति, कृषि, शिक्षा, पशुपालन इत्यादि जो होते हैं वो हैं। और जहाँ तक जिला परिषद है, जिला परिषद में कौन से शामिल सदस्य होते हैं? जिले के पंचायत समितियों के प्रधान, जिले के निर्वाचित संसद सदस्य, जिले के प्रत्येक सहकारी समिति का एक प्रतिनिधि, जिले की नगर पालिकाओं के अध्यक्ष, महिलाओं, अनुसूचित जाति और जनजातियों के प्रतिनिधि, महिलाओं के लिए एक तिहाई स्थान तथा अनुसूचित जाति और जनजातियों के लिए उनके जनसंख्या अनुपात में स्थान आरक्षित है। जिला परिषद का अध्यक्ष जिला प्रमुख कहलाता है, आपको पता होगा, और इसका चुनाव जिला परिषद के सदस्यों द्वारा किया जाता है। जहाँ तक इसके फंक्शंस का सवाल है, वो आपको मैं बताऊँ कि त्रिस्तरीय व्यवस्था में तीन स्तरों के कार्यों को विभाजित किया गया है। जैसे जिला परिषद का अलग कार्य है और जिला परिषद के बाद में जो पंचायत समिति है उसका अलग कार्य है और जो ग्राम पंचायत उनका अलग कार्य है। इनका जो फंक्शंस हैं इसके विषय में आपसे मैं कल चर्चा करूँगा। धन्यवाद।